Hello friends, welcome to my channel. आज की हमारी रेसिपी है जब घर में कोई सब्जी ना हो तो क्या बनाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में करीबन तीन टेबलस्पून जितना ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म होता है उसमें हमें सारे खड़े मसाले ऐड कर देने हैं, जैसे कि स्टार एनीस, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, काली मिर्च, तेज़पत्ता और एक हरी मिर्च सूखी वाली, उसे हमें थोड़ा तोड़ के ऐड कर देना है। दो मिनट तक इन सारे मसालों को तेल में भून लेना है। उसके बाद हमें इसमें ऐड कर देना है सरसों के दाने और जीरा, करीबन एक टीस्पून जितना। सरसों के दाने और जीरा जैसे ही चटकने लगे, फूट के बाहर आने लगे, उसी टाइम पे हमें यहाँ पर ऐड कर देना है करीबन वन फोर टीस्पून जितनी हींग। ज़्यादा ऐड नहीं करनी है, वन फोर टीस्पून जितनी ही हींग ऐड करें। और कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने एक छोटे से प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है, साथ में तीखी वाली हरी मिर्च भी ले ली है। फ्रेंड्स, बनाकर देखिए आप ये सब्ज़ी एक बार, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और ऑनियन को थोड़ा सुनहरा होने तक हम इसे पकाएंगे। तो इसे हमें लगातार भूनते रहना है। गैस की फ्लेम को आप चाहें तो स्लो भी कर सकते हैं। साथ ही में मैंने यहाँ पर अदरक और लहसुन की पेस्ट ले ली है, तो मैंने इसे खरवटे में दरदरा कूट लिया है। आप चाहें तो इसमें पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से अदरक और लहसुन ले सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पर एक बारीक कट किया हुआ टमाटर ऐड कर दिया है। तो टमाटरों को भी हम अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। और आज हम बना रहे हैं चने की दाल और लौकी की सब्जी। तो चने की दाल और लौकी को हमें बॉईल कर लेना है कुकर में। तो मैंने यहाँ पर करीबन एक कटोरी जितनी चने की दाल ली है, उसे धोकर करीबन डेढ़ ग्लास जितना पानी ऐड कर दिया है। एक सीटी मैंने पहले से ही लगा ली थी और दूसरी सीटी हमें इसमें लौकी ऐड करने के बाद लगानी है। तो क्या है कि लौकी हमारी एकदम से गलेगी भी नहीं और सब्जी भी एकदम से ज़बरदस्त बनेगी। अगर आप दोनों साथ में बॉईल करने के लिए रख देंगे तो लौकी एकदम से गल जाएगी, तो वो सब्जी खाने में इतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो इसी तरीके से आप सब्जी को बनाइएगा। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून जितना, एक टीस्पून भर के मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड किया है और हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला, हाफ टी स्पून जितनी यहाँ पर हम हल्दी ऐड कर देंगे। नमक हमने ऑलरेडी स्वाद अनुसार ऐड कर दिया है। या फिर मसाले या फिर नमक, ये दोनों चीज़ें आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड किया करें तो आपकी जो सब्जी है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो ये मैं दो से तीन पर्सन के लिए बना रही हूँ, तो उसी हिसाब से मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप मसालों का नाप जो है वो थोड़ा सा बढ़ा दें। तो यहाँ पर हमें मसालों को एकदम अच्छे से भून लेना है। जितना हम मसालों को अच्छे से पकाएंगे उतनी ही हमारी सब्जी जो है वो एकदम से ज़बरदस्त बनेगी। तो तीन से चार मिनट आपको मसालों को तेल में पकाना है, उसके बाद ही आपको सब्जी ऐड करनी है। तो यहाँ पर मैंने दाल और लौकी को ऐड कर दिया है और अब हम इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो कुकर में थोड़ा सा पानी ऐड करके चला के इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देना है। और अगर आपको सूखी सब्ज़ी पसंद है तो आप इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड ना करें। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और दाल को हम उबालेंगे। उसके पहले एक दो इंग्रेडिएंट इसमें हम और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें मिठास के लिए ऐड कर देंगे गुड़। तो टमाटर से खट्टा टेस्ट आएगा और गुड़ से मीठा टेस्ट आएगा। तो ये सब्जी जो है वो एकदम से लाजवाब बनेगी। एक बार बनाकर देखिए फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी को आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी। ऊपर से हम यहाँ पर हरे धनिया ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने करीबन हाफ कप जितने हरे धनिया ऐड कर दिए हैं और दाल को मैंने यहाँ पर उबलने के लिए छोड़ दिया था। तो दाल में एक उबाल आ चुका है। अब हम इसे नीचे उतार लेंगे और एक डिश में सर्व कर देंगे। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी दाल और लौकी की सब्जी। आप भी बनाइए। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।